बुखार किसी बीमारी या इलनेस के जवाब में शरीर के तापमान में टेंप्ररी वृद्धी है. बुखार को उम्र के आधार पर हाई या लो माना जाता है. अडल्स, बुखार आम तोर पर तब माना जाता है जब शरीर का तापमान एक सौ दशमलोव चार डिगरी फारन हाईट अर तीस डिगरी सेल्सियस से अधिक हो जाता है. हाला कि बुखार तब तक खतरनाक नहीं माना जाता जब तक कि यह एक सौ तीन डिगरी फारन हाईट उन् से अधिक न पहुँच जाए चिल्डरिन शिशुओं शुन्य तीन महीने के लिए एक सौ दशमलोव चार डिग्री फारन हाइट अर्थीस डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक के रेक्टल तापमान पर मेडिकल अटेंशन देने की आवशक्ता होती है बच्चों तीन छे महीन के लिए तापमान एक सौ दो डिग्री फारन हाइट अर्थीस डशमलोव नौ डिग्री सेल्सियस से उपर या असुविधा के लक्षणों के लिए चिकित सकीय सलाह की आवशक्ता होती है जिन बच्चों साथ चौबीस महीने का तापमान एक दिन से अधिक समय तक एक सौ द डिग्री फारन हाइट अर्थीस दशमलोव नौ डिग्री सेल्सियस से उपर रहता है उन्हें चिकित सकीय सलाह लेनी चाहिए तेज बुखार से जुडी स्थितिया लो ग्रेड फीवर लगभग एक सौ दशमलोव चार डिग्री फारन हाइट एक सौ दो डिग्री फारन से उपर इन्फ्लुएंजा या जीवानों संक्रमन जैसे अधिक महत्वपूर्ण संक्रमनों का संकेत देता है बुखार से पीड़ित बच्चे के ठीक होने की संभावना है यदी वह प्रतिक्रियाशील हो अच्छा भोजन करे और अतिरिक्त लक्षणों का अभाव हो चिकि